हमको देखो अगला क्वेश्चन दिया है u equal to f y by x so that x del u by del x plus y del u by del y equal to 0। ये जो सिंबल है इसको आप डेल बोल सकते हो या डे भी बोल सकते हो, ठीक है। नॉर्मली हम डे ही यूज करते हैं या डेल आप बोल सकते हो, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, पहले इसके बारे में बात करते हैं। हमको पहले क्या करना है, del u by del x का वैल्यू चाहिए, इसके अंदर एक्स मल्टीप्लाई करना है। तो पहले हम वाई निकालते हैं, del u by del x। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, यू को एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, यू को पार्शियल डिफरेंशिएट करना पड़ेगा एक्स के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो देखो जैसे कहीं पे लिखा हुआ है y is equal to 2x square, normal differentiation की बात करते हैं, और इसको आप बोल दिया जाए कि एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो तो कितना आएगा, 4x आएगा, ठीक है। अब देखो जैसे लिखा हुआ है y is equal to e के पावर 3x, अब बोल दिया जाए इसको एक बार x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो तो क्या करोगे, पहले dy by d x is equal to जो है उसको डिफरेंशिएट करोगे। अब जैसे लिखा हुआ है y is equal to e के पावर x, तो उसका डिफरेंशिएशन क्या होता है, e के पावर x का डिफरेंशिएशन e के पावर x होता है। ये y dash मतलब कि डिफरेंशिएशन का डिनोट करने का तरीका है। y dash का मतलब dy by D x लिख रहे हैं हम। सक्सेसिव के अंदर हमने बात किया था कि डिफरेंशिएशन को कई तरीके से लिखा जा सकता है, ठीक है। y is equal to f x दिया है तो इसको अगर एक बार डिफरेंशिएट करते हो तो उसको ऐसे y dash से या ऐसे y1 से या f dash x ऐसे डिनोट कर सकते हो। सभी का मतलब एक ही होता है dy by D x, ठीक है। तो देखो ये हो गया। अब वैसे यहाँ पे देखो हम क्या बोलेंगे, पहले जो चीज़ है क्या है, ये पावर 3x, तो पहले मान लेंगे कि वो ये ई के पावर 3x नहीं ई के पावर x ही है, तो ई के पावर x का डिफरेंशिएशन ई के पावर x, x की जगह पे जो है वो चीज़ लिख दो, फिर चेन रूल लगा के उसको डिफरेंशिएट कर दो, तो 3x का डिफरेंशिएशन x के रिस्पेक्ट में 3 हो गया, तो इतना आ गया। तो देखो वैसे ही हम क्या करते हैं, इसको डिफरेंशिएट करते हैं, एफ वाई बाई एक्स को डिफरेंशिएट करते हैं, क्या डे बाई डेल एक्स करना है। तो हम पहले क्या करते हैं, इसको एक बार डिफरेंशिएट कर देते हैं, जो है उसको वैसे ही डिफरेंशिएट कर दो। जैसे लिखा था y is equal to e के पावर 3x था, तो हमने एक बार डिफरेंशिएट किया तो जो था पहले उसको वैसे ही डिफरेंशिएट कर लिया, e के पावर 3x का डिफरेंशिएशन e के पावर 3x, फिर चेन रूल लगा के 3x का 3 किया, तो पहले जो है उसको वैसे ही डिफरेंशिएट कर लो। एफ वाई बाई एक्स का differentiation f y by x y x f y by x का differentiation f dash y by x, f dash मतलब हमने एक बार डिफरेंशिएट कर लिया, डिफरेंशिएशन को डिनोट करने का तरीका है, ठीक है। फिर क्या करेंगे, चेन रूल लगा के इस y by x को डिफरेंशिएट करेंगे, फिर क्या d by del x of y by x करेंगे, ठीक है। तो चलो उसी के बारे में बात करते हैं। तो पहले हमने क्या कर लिया, f dash y by x निकाल लिया, एक बार हमने x के रिस्पेक्ट में पार्शियली इसको डिफरेंशिएट कर दिया, जो भी आया वो यही आ गया, ठीक है। फिर क्या करेंगे, प्लस, सॉरी प्लस नहीं करेंगे क्योंकि चेन रूल लगाना है ना। तो देखो हम क्या करेंगे इस बार, अब d by del x of y by x निकालेंगे, y by x निकालेंगे, तो उसको अलग से निकाल के रख लेते हैं। Y by x को x के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफरेंशिएट करना है, x के रिस्पेक्ट में पार्शियली डिफरेंशिएट करना है, मतलब y को एज अ कांस्टेंट ट्रीट करेंगे, y को एज अ कांस्टेंट ट्रीट करेंगे। ये बात याद रखना कि Partial Differentiation में जिसके रिस्पेक्ट में कर रहे हो वो तो ठीक है, लेकिन जो भी दूसरा चीज़ बचता है वेरिएबल उसको हम कांस्टेंट की तरह ट्रीट करते हैं। तो पहले u by we form की तरह दिख रहा है, तो नीचे x का स्क्वायर, फिर x। अब y को डिफरेंशिएट करना है, y को हमने कांस्टेंट बोल दिया है क्योंकि Partial Differentiation का टॉपिक है, तो y तो कांस्टेंट है, उसका डिफरेंशिएशन 0 माइनस इस बार y बाहर, x को डिफरेंशिएट करोगे तो x का x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन 1 हो गया, तो y minus y by x square आया, तो माइनस का y by x square आया, ठीक है। ये बात क्लियर हो गया। चलो जैसे देखो फिर से देख लो क्या लिखा हुआ है, del u by del x कैसे आया। पहले हमने क्या किया, जैसे लिखा हुआ है y is equal to e के पावर 3x, इसको डिफरेंशिएट करना है x के रिस्पेक्ट में, तो dy by d x, जिसको आप y dash या y ऐसे या f dash ऐसे डिनोट करते हो, उसको क्या करोगे, जो है पहले उसको डिफरेंशिएट कर लो। क्या है, e के पावर 3x है, तो e के पावर 3x और e के पावर 3x का डिफरेंशिएशन e के पावर 3x, फिर चेन रूल लगा के 3x को डिफरेंशिएट करोगे तो 3 आएगा। तो वैसे ही हमने क्या बोला, पहले जो था उसको डिफरेंशिएट कर लो, f y by x है तो उसको डिफरेंशिएट किया तो f dash y by x आया, फिर क्या किया y by x को फिर डिफरेंशिएट किया तो ये आया, ठीक है। तो उसको क्या कर लो, आगे पीछे कर लो ये वाला टर्म, और उससे पहले क्या कर लो, x भी है ना तो x multiply कर लो, तो क्या कर लो, मल्टीप्लाइंग x both side, दोनों साइड x multiply कर दो, ऐसे एक लाइन लिख लेना, ठीक है। एक फिर क्या मिलेगा हमको, x d u by d x equal to x multiply करोगे तो यहाँ पे एक x cancel हो जाएगा, तो माइनस का y by x बचेगा और f dash y by x बचेगा, ठीक है, y by x बचेगा। चलो पहला क्वेश्चन हो गया। अब दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं, d u by del y, d u by del y, ठीक है। तो d u by del y, इस बार y के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करो, तो पहले तो y जो है उसको डिफरेंशिएट कर लो, f dash y by x। और फिर क्या करो, चेन रूल लगा के y by x को डिफरेंशिएट करो। इस बार y के रिस्पेक्ट में करना है, मतलब इस बार x क्या होगा, कांस्टेंट की तरह ट्रीट होगा, कांस्टेंट की तरह ट्रीट होगा। तो पहले u by v form में, तो नीचे x square, फिर x, y का y के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन 1 हो गया, माइनस y x का डिफरेंशिएशन 0, मतलब सिर्फ 1 बाई एक्स बचा, x x cancel, 1 by x बचा, ठीक है, इंटू 1 बाई एक्स बचा। अब क्या करो, इसके अंदर y multiply कर दो, तो y d u by del y is equal to, इसको आगे लिख लो, y multiply करोगे दोनों साइड तो यहाँ पे y by x बन जाएगा और f dash y by x बन जाएगा, ठीक है। इसको कोई इक्वेशन नंबर 1 बना देना, इसको कोई इक्वेशन नंबर 2 बना देना, ठीक है। Now Adding equation number 1 and 2, दोनों को ऐड करो। देखो यहाँ पे क्या निगेटिव पोर्शन में, यहाँ पे ये पॉजिटिव पोर्शन में, कट पिट के ख़त्म हो जाएगा। मतलब क्या, हम क्या करते हैं minus y by x f dash y by x plus y by x f dash y by x को ऐड करते हैं तो कितना मिलेगा, जीरो मिलेगा। यही बात हमको क्या करना था, प्रूफ करना था। इंपॉर्टेंट बात बस यही है कि पार्शियल डेरिवेटिव में जिसके रिस्पेक्ट में कर रहे हो वो तो ठीक है, लेकिन जो भी वेरिएबल बच रहा है वो उसको आप कांस्टेंट की तरह ट्रीट करोगे, ठीक है। इसको नोट करो।